नमस्कार हमारे चैनल जूम पिक्स में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे हिमालय परवतमाला के बारे में, जो प्रकृति के द्वारा हमें दिया गया एक अनमोल उपहार है। हिमालय का परिचे। हिमालय परवतमाला दुनिया की सबसे उची परवत श्रंखला है, जो भारत, नेपाल, चीन, पाकिस्तान, भूटान और अफगानिस्तान जैसे देशों से होकर गुजरती है। यह लगभग 2400 किलोमीटर तक फैला हुआ है, और इसमें दुनिया की सबसे उची छोटी माउंट एवरेस्ट भी शामिल है। हिमालय का महत्व, हिमालय ना केवल अपनी उचाई के लिए प्रसिद्ध है, बलकि यह कई अन्य कारणों से भी महत्वपून है। यह भारत और चीन के बीच एक प्राकृतिक सीमा बनाता है और कई बड़ी नदियों का उदगम स्थल है, जैसे कि गंगा, सिंधु, ब्रह्म पुत्र और यमुना। हिमालाय कई दुरलभ वनस्पतियों और जीवों का भी घर है और यह एक महत्वपून परेटन स्थल भी है। हिमालाय के विभिन पहलू इस वीडियो में हम हिमालाय के विभिन पहलूं पर नजर डालेंगे जिन में शामिल हैं। हिमालाय का निर्माण हम इस बात पर चर्चा करेंगे कि हिमालाय कैसे बना और यह कैसे विकसित हुआ। हिमालाय की भौगोलिक विशेशताएं हम हिमालाय की विभिन भौगोलिक विशेशताओं जैसे कि पहाडों, नदियों, जीलों और ग्लेशियरों के बारे में जानेंगे। हिमालाय की जैव विविधता हम हिमालाय में पाए जाने वाले विभिन प्रकार के पौधों और जानवरों के बारे में जानेंगे हिमालाय का मानव जीवन पर प्रभाव हम इस बात पर चर्चा करेंगे कि हिमालाय का मानव जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है जिसमें जलवायू, क्रिशी और परियतन शामिल है। वहीं यूरेशियन प्लेट दक्षिन की और खिसक रही थी। लगभग 55 मिलियन वर्ष पहले ये दोनों विशाल प्लेटें टकराईं जिससे पृत्वी के इतिहास में सबसे बड़ी टकरों में से एक बन गया। इस टकर के कारण भारी मात्रा में चट्टाने उपर उठी और सिल्वटों में बन गई जिससे हिमालय परवतमाला का निर्मान हुआ। हिमालय का निर्मान एक निरंतर चल रही प्रक्रिया है। टेक्टोनिक प्लेटें अभी भी कती कर रही हैं जिससे परवतमाला धीरे धीरे ऊपर उठ रही है। यही कारण है कि हिमालय दुनिया की सबसे युवा परवतमालाओं में से एक है और अभी भी हर साल कुछ मिलिमीटर यह परवत भी बढ़ रही है। आईए अब हम नजर डालते हैं हिमालय परवतमाला के कुछ भौगोलिक मनोरम द्रिश पर। हिमालय परवतमाला न केवल उँचाई में विशाल है बलकि इसकी भौगोलिक विशेषताएं भी अत्यंत विविध और लुभावनी हैं। आईए इन अद्भुत विशेषताओं की यात्रा करें। उँचे शिखर हिमालय दुनिया की सबसे उँची चोटियों का खर है जिन में माउंट एवरेस्ट, दुनिया का सर्वोच बिंदू और अन्य 8000 मीटर से अधिक उँची चोटियाओं शामिल हैं। ये चोटियां न केवल परवतारोहियों को चुनोती देती हैं, बलकि प्रित्वी के वातावरण को भी विनियमित करने में महत्वपूर्ण भूमी का निभाती हैं। हिमालय क्षेत्र दुनिया के सबसे बड़े गलेशियर क्षेत्रों में से एक है। जैसे कि ब्रह्म पुत्र और सिंधु नदियों की खाठियां। विविध जलवायू क्षेत्र हिमालय की विशाल उंचाई के कारण इसमें विभिन्न प्रकार के जलवायू क्षेत्र पाए जाते हैं। तलहटी में उश्नकटी बंधिय जलवायू से लेकर उच्च उचाई पर बरफीले टुंडरा तक यह विविधता, वनस्पतियों और जीवों की समर्द्ध विविधता को जन्म देती है। हिमालाय परवदमाला न केवल भौगोलिक द्रिष्ट से आश्चर्य जनक है, बलकि यह सांस्कृतिक और आध्यात्मिक महत्रों भी रखती है। यह कई देशों की सीमाओं को चिन्धित करती है, जिन में शामिल है भारत, नेपाल, चीन, पाकिस्तान, उटान, अफगानिस्तान और म्याम्मार जो विभिन्न संस्कृतियों का घर है। इस वीडियो में हमने हिमालाय परवतमाला की कुछ प्रमुख भौगोलिक विशेशताओं का अबलोकन किया है। आशा है कि यह आपको प्रकृति के इस अद्भुत चमतकार के बारे में जानने के लिए प्रेरित करेगा। इस वीडियो में हमने हिमालाय परवत का परिचय, हिमालाय का निर्मान, वविकास और हिमालाय के भौगोलिक विशेशताओं के बारे में जाना दूसरे भाग में हम जानेंगे हिमालाई की जैव विविधता और हिमालाई का मानव जीवन पर पढ़ने वाले प्रभाव के बारे में तो चलिए अगला भाग देखने के लिए फटाफट वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए